हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे इस साल की तीन सबसे बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें साउथ के सुपरस्टार रामचरण जूनियर एनटीआर की film triple R, India superstar Yash की फिल्म Kgf Chapter 2 और विक्रम की फिल्म PS1 शामिल है। और आपको बताएंगे इन तीनों फिल्मों का तीन दिनों का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी अपने तीन दिनों में बॉक्स ऑफिस पर बाजी और कौन बना बॉक्स ऑफिस इंडिया का सबसे बड़ा सुपरस्टार और कौन सी फिल्म बनी इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। तो दोस्तों, यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Collection Tag को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बेल आइकॉन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट साउथ और इंडियन मूवीज के डेली बॉक्स ऑफिस की अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इंडिया की सबसे बड़ी 2022 की फिल्म ट्रिपल आर के बारे में। आपको बता दें, ट्रिपल आर फिल्म में आपको जूनियर एनटीआर के साथ रामचरण मुख्य भूमिका में नजर आए थे। वहीं फिल्म का बजट है 550 करोड़ रुपए। इसी के साथ इस फिल्म को बाहुबली 2 के डायरेक्टर एस एस राजमौली ने डायरेक्ट किया, जिस वजह से यह फिल्म भी पब्लिक और क्रिटिक्स को काफी ज्यादा पसंद आई। और पब्लिक और क्रिटिक्स ने इस फिल्म को 4 स्टार रिव्यू दिया और इतना जबरदस्त रिव्यू मिलने की वजह से इस फिल्म को लेकर काफी जबरदस्त क्रेज देखने को मिला। जी आपको बता दें, जूनियर एनटीआर और रामचरण की फिल्म ट्रिपल आर ने अपने पहले दिन हिंदी बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा धमाका किया और लगभग 20 करोड़ 7 लाख रुपए के आसपास ओपनिंग की। इसी के साथ माना जा रहा था फिल्म का दूसरे और तीसरे दिन का कलेक्शन कुछ खास नहीं रहेगा, लेकिन इसके बावजूद इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन बॉक्स ऑफिस पर काफी जबरदस्त ग्रोथ पाई और काफी अच्छी ऑक्यूपेंसी पाते हुए 24 करोड़ रुपए कमाए। लेकिन इस फिल्म का तीसरे दिन का संडे का कलेक्शन उम्मीद के मुताबिक काफी ज्यादा बढ़ा और फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए 31 करोड़ 50 लाख रुपए का जबरदस्त कलेक्शन किया, जिस वजह से जूनियर एनटीआर और रामचरण की फिल्म ट्रिपल आर का तीन दिनों का total Hindi box office collection 75 crore 57 lakh रुपए से ज्यादा रहा। लेकिन यह film all over Indian box office पर लगभग 250 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रही। इसी के साथ अगर इस एपिसोड की दूसरी और सबसे बड़ी फिल्म Kgf Chapter 2 का कंपेयर करें तो Kgf Chapter 2 फिल्म में आपको साउथ के सुपरस्टार यश के साथ बॉलीवुड सुपरस्टार संजय दत्त और रवीना टंडन भी मुख्य भूमिका में नजर आई थी। वहीं Kgf Chapter 2 फिल्म का बजट था सिर्फ 100 करोड़ रुपए, लेकिन 100 करोड़ रुपए के बजट में बनाए जाने के बावजूद इस फिल्म की कहानी से लेकर इस फिल्म के पूरे सीन पब्लिक को काफी ज्यादा पसंद आए और काफी जबरदस्त कहानी होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने 4.5 स्टार रिव्यू दिया और इतना जबरदस्त रिव्यू मिलने की वजह से इस फिल्म ने अपने पहले दिन रिलीज होते ही हिंदी बॉक्स ऑफिस के भी सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। जी आपको बता दें, Kgf Chapter 2 फिल्म अपने पहले दिन हिंदी बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा धमाका करते हुए तिरपन करोड़ पंचानवे लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग करने में कामयाब रही। इसी के साथ इस फिल्म का दूसरे और तीसरे दिन का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी उम्मीद के मुताबिक काफी अच्छा रहा। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए छियालीस करोड़ उनासी लाख रुपए का जबरदस्त कलेक्शन किया। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन सैटरडे होने के बावजूद फिल्म ने अपने तीसरे दिन भी बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी ऑक्यूपेंसी पाई और बिना कोई ज्यादा ड्रॉप पाने के बावजूद इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन सैटरडे को बयालीस करोड़ नब्बे लाख रुपए की ठीक ठाक कमाई की, जिस वजह से यश की फिल्म Kgf Chapter 2 का तीन दिनों का total Hindi box office collection एक सौ बयालीस करोड़ चौसठ लाख रुपए से ज्यादा रहा और यह फिल्म अपने तीन दिनों में सभी लैंग्वेज में all over Indian box office पर और भी काफी बड़ा धमाका करते हुए लगभग 220 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रही और यह film life time box office पर भी 1000 करोड़ से ज्यादा की कमाई कर लाइफ टाइम बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर हो गई। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की तीसरी और इस साल की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक PS1 के बारे में। आपको बता दें इस फिल्म में आपको मल्टी स्टार कास्ट देखने को मिले थे, जिसमें आपको साउथ सुपरस्टार विक्रम के साथ जयम रवि, Karthi और ऐश्वर्या राय भी शामिल थी। इसी के साथ इस फिल्म का बजट भी लगभग 500 करोड़ रुपए से ज्यादा है। वहीं इस फिल्म की कहानी से लेकर सभी स्टार कास्ट की परफॉर्मेंस पब्लिक को तो काफी ज्यादा पसंद आई, लेकिन हिंदी ऑडियंस को यह फिल्म कुछ खास नहीं लगी, जिस वजह से इस फिल्म का हिंदी बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन थोड़ा कम रहा। लेकिन वहीं फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार रिव्यू दिया और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर लगभग 6000 से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज होने की वजह से फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़े रिकॉर्ड अपने नाम किए। जी आपको बता दें PS1 film अपने पहले दिन जहां तमिल बॉक्स ऑफिस पर 27 करोड़ 50 लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग करने में कामयाब रही। फिल्म का पहले दिन का सभी लैंग्वेज का इंडियन Box Office Collection उम्मीद के मुताबिक काफी ज्यादा रहा और फिल्म ने अपने पहले दिन सभी लैंग्वेज में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर उनचालीस करोड़ रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर भी काफी बड़ा धमाका किया। और फिल्म ने अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए 80 करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। लेकिन अगर फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के Box Office Collection की बात करें तो मिक्स रिव्यू मिलने की वजह से माना जा रहा था यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर दम तोड़ देगी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हो जाएगी। लेकिन इसके बावजूद विक्रम की फिल्म PS1 ने अपने दूसरे दिन भी बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी और काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए तमिल बॉक्स ऑफिस पर 26 करोड़ 10 लाख रुपए से भी ज्यादा की कमाई की। इसी के साथ इस फिल्म का दूसरे दिन का सभी लैंग्वेज का इंडियन Box Office Collection भी उम्मीद के मुताबिक काफी अच्छा रहा और फिल्म ने अपने दूसरे दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इकतालीस करोड़ दस लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। वहीं फिल्म के दूसरे दिन के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन में भी काफी अच्छी पकड़ देखने को मिली। और फिल्म ने अपने दूसरे दिन वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए बासठ करोड़ रुपए कमाए। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से माना जा रहा है फिल्म का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ेगा और ऐसा ही हो रहा, क्योंकि फिल्म अपने तीसरे दिन संडे को बॉक्स ऑफिस पर लगभग 15 से 18 परसेंट की जबरदस्त ग्रोथ पाते हुए तमिल बॉक्स ऑफिस पर काफी जबरदस्त कमाई कर रही। वहीं ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट के मुताबिक साउथ की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक PS1 का तीसरे दिन का तमिल Box Office Collection उनतीस करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए के आसपास रहने की उम्मीद है। वहीं उम्मीद है यह फिल्म अपने तीसरे दिन सभी लैंग्वेज में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा धमाका करेगी और काफी अच्छी ग्रोथ पाते हुए लगभग चौवालीस करोड़ दस लाख रुपए से ज्यादा की कमाई कर लेगी। लेकिन फिल्म का तीसरे दिन का world wide box office collection देखने लायक रहेगा। जी आपको बता दें फिल्म अपने तीसरे दिन वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर भी ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट के मुताबिक काफी अच्छा प्रदर्शन कर रही और ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट के मुताबिक हो सकता है फिल्म का तीसरे दिन का total world wide box office gross collection लगभग छाछठ करोड़ रुपए से ज्यादा रहे। और अगर यह वर्ल्ड वाइड कलेक्शन सही साबित होता है तो विक्रम की फिल्म PS1 अपने तीन दिनों में तमिल बॉक्स ऑफिस पर सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए 103 करोड़ पैंतीस लाख रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रहेगी, जिस वजह से यह फिल्म तमिल बॉक्स ऑफिस की।
दो हज़ार बाईस के तीन दिनों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी बन जाएगी। लेकिन फिल्म का तीन दिनों का टोटल सभी लैंग्वेज का इंडियन बॉक्स ऑफिस कलेक्शन और भी ज़्यादा रहेगा। वो फिल्म अपने तीन दिनों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर और भी काफ़ी बड़ा धमाका करते हुए एक सौ चौबीस करोड़ बीस लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार करेगी। वहीं फिल्म के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो फिल्म अपने तीन दिनों में वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर भी सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी, क्योंकि फिल्म अपने तीन दिनों में वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर लगभग दो सौ अठारह करोड़ साठ लाख रुपए का कलेक्शन आसानी से कर लेगी। लेकिन विक्रम के हेटर्स और PS one फिल्म के हेटर्स का मानना है यह film life time box office पर पाँच सौ करोड़ रुपए का भी आंकड़ा पार नहीं कर पाएगी, जिस वजह से इस फिल्म का बजट रिकवर नहीं होगा और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हो जाएगी। लेकिन विक्रम, जयम रवि और Karthi के फैंस को उम्मीद है यह film life time box office पर आसानी से आठ सौ से हजार करोड़ रुपए की कमाई कर लेगी। वो film life time box office पर ब्लॉकबस्टर होगी। तो दोस्तों तीसरे दिन के कलेक्शन और अभी तक के टोटल कलेक्शन के मामले में तो जूनियर एनटीआर और रामचरण की फिल्म ट्रिपल आर का कलेक्शन रहेगा ज़्यादा, जिस वजह से जूनियर एनटीआर और रामचरण बनेंगे बॉक्स ऑफिस इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार और ट्रिपल आर बनेगी बॉक्स ऑफिस इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। वहीं दूसरे नंबर पर रहेगी पैन इंडिया सुपरस्टार यश की फिल्म Kgf Chapter 2 और तीसरे नंबर पर रहेगी विक्रम, Karthi और जयम रवि की फिल्म PS one. लेकिन अगर आपने इन तीनों फिल्मों को देखा है तो आपको इन तीनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म की स्टोरी सबसे ज्यादा पसंद आई? आप इन तीनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे दो हजार बाईस की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्म जूनियर एनटीआर और रामचरण की फिल्म ट्रिपल आर को, यश की फिल्म Kgf Chapter 2 को, या फिर विक्रम, जयम रवि और Karthi की फिल्म PS one को? आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। और आए तो हमारे स्टूडियो को लाइक करो और जाते जाते आपको हमारे चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब का बेल आइकॉन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट इंडियन, साउथ, नेपाल और world wide box office collection की अपडेट मिलती रहेगी आपको सबसे पहले ही।